नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। GoodMorningIndia की पहली खबर है corona को लेकर। देश में मंगलवार को corona वायरस संक्रमण के एक दशमलव शून्य सात लाख से अधिक मामले सामने आए हैं। एक दिन की अब तक की सर्वाधिक संख्या है ये। इस बीच केंद्र सरकार ने आगाह किया कि अगले चार सप्ताह बेहद महत्वपूर्ण है और महामारी की दूसरी लहर को रोकने में लोगों को सहयोग करना चाहिए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि ऐसा प्रतीत होता है कि लोगों ने मास्क लगाने जैसा एहतियात को तिलांजलि दे दी है। देश के विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार मंगलवार को संक्रमण के एक दशमलव शून्य सात लाख से अधिक मामले सामने आए हैं, जो भारत में जनवरी 2020 में महामारी की शुरुआत होने से लेकर अब तक प्रतिदिन सामने आए मामलों की सर्वाधिक संख्या है। देश में पिछले तीन दिन में दूसरी बार एक लाख से अधिक संक्रमण के नए मामले सामने आए हैं। गौरतलब है कि देश में बीते रविवार को 24 घंटे में संक्रमण के एक लाख तीन हजार से ज्यादा मामले सामने आए थे। केंद्र सरकार ने कहा था कि देश में कोविड नाइन्टीन पिछले साल के मुकाबले इस साल तेजी से फैल रहा है और लोगों को महामारी की दूसरी लहर को रोकने में सहयोग करना चाहिए। केंद्र सरकार के दो उच्च अधिकारियों ने मंगलवार रात संवाददाता सम्मेलन में कहा कि ऐसा हो सकता है कि देश में एक दिन में संक्रमण के एक लाख से अधिक नए मामले दोबारा सामने आए और ये संख्या पिछली बार की तुलना में अधिक हो सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम सात बजे परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के तहत छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों से संवाद करेंगे। इस संबंध में प्रधानमंत्री ने अपने ऑफिशियल Twitter अकाउंट से ट्वीट करके जानकारी दी है। पीएम ने अपने ट्वीट में लिखा है कि हमारे बहादुर एग्जाम वॉरियर्स, अभिभावकों और शिक्षकों के साथ विभिन्न विषयों पर कई मजेदार सवाल और यादगार चर्चा। सात अप्रैल को शाम सात बजे देखिए परीक्षा पे चर्चा। प्रधानमंत्री ने इसके साथ ही एक वीडियो भी शेयर किया जिसमें वो कह, कह रहे हैं कि हम बीते एक साल से corona के साय में रह रहे हैं और इसकी वजह से मुझे व्यक्तिगत रूप से आपसे मिलने का मोह छोड़ना होगा और नए फॉर्मेट में परीक्षा पे चर्चा के पहले डिजिटल संस्करण में आपके साथ रहूंगा। उन्होंने छात्रों से कहा कि वे परीक्षा को अवसरों के तौर पर देखें, ना कि जीवन के सपनों के अंत के तौर पर। वीडियो में ये भी बताया गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बच्चों के साथ दोस्तों के तौर पर बातचीत करेंगे और इसके साथ ही डिजिटल कार्यक्रम में शिक्षकों और अभिभावकों से भी संवाद हो सकता है। मोदी इस बात की भी चर्चा कर सकते हैं कि लोग या माता-पिता क्या कहेंगे, इसका दबाव भी कई बार बोझ बन जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साल दो हज़ार अठारह से परीक्षा से पहले छात्रों से चर्चा करते रहे हैं। पिछली बार इसका आयोजन दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में हुआ था। परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के जरिए वो हर साल छात्रों से संवाद करते हैं और उन्हें परीक्षा के तनाव को दूर करने के उपाय सुझाते हैं।
अमेरिका का शिकागो गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। शिकागो के साउथ साइड में स्थित एंग्लवुड में हुई इस गोलीबारी में सात लोग घायल हो गए। ये घटना सोमवार रात करीब ग्यारह बजकर दस मिनट पर हुई थी। पुलिस ने बताया कि गोलीबारी में एक उनतीस वर्षीय महिला गंभीर रूप से घायल हो गई है, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। खबरों के मुताबिक गोलीबारी में पांच लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जबकि एक घायल अब ठीक है। मामले में मंगलवार सुबह तक किसी को भी हिरासत में नहीं लिया गया था। हालांकि मामले की जांच जारी है। गौरतलब है कि घटना ऐसे समय पर हुई है जब बीते कुछ समय से शहर में हिंसा का दौर लगातार बढ़ गया है। बीते रविवार को ईस्टर के दिन भी शिकागो में गोलीबारी की घटना हुई थी, जिसमें कम से कम दस लोग घायल हो गए थे। पिछले हफ्ता शिकागो में एडम टोडेलो नाम के एक नाबालिग लड़के को पुलिस अधिकारियों ने गोली मार दी। बताया गया कि नाबालिग हाथ में बंदूक लिए पुलिस के सामने से भाग रहा था। गोली लगने की इस घटना में लड़के की मौके पर ही मौत हो गई थी। गौरतलब है कि अमेरिका में गोलीबारी की घटनाओं में काफी तेजी के साथ वृद्धि हुई है, जिसके चलते सरकार इस संबंध में कानून लाने का विचार कर रही है। सुबह की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए newz world india के साथ।